हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। S23 Ultra को कंपेयर करेंगे हम S24 Ultra के साथ, देखेंगे ये दोनों सेम दिखने वाले फोन, एग्जैक्टली सेम दिखने वाले फोन में क्या है डिफरेंस और क्या आपको S23 Ultra अगर आपके पास है तो उसको बेचकर S24 Ultra लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या फिर आप अगर मार्केट में एक नया फ्लैगशिप एंड्रॉइड फोन लेना चाहते हैं, सबसे प्रीमियम एंड्रॉइड फोन लेना चाहते हैं, तो इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए? S23 Ultra लेके पैसे बचाने चाहिए या एक्स्ट्रा पैसा देके S24 Ultra लेना चाहिए। सबसे पहले design, build quality, looks की अगर बात करें तो build quality को छोड़ के बाकी Design और लुक जो है एक्जैक्टली सेम है। build quality में यही फर्क है कि दोनों के साइड जो है, जो फ्रेम है उसमें डिफरेंस है। S23 Ultra में एल्यूमिनियम है, S24 Ultra में टाइटेनियम है। बाकी बटन प्लेसमेंट वगैरह और सारी चीजें एक्जैक्टली सेम है, तो उसमें मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। इन हैंड फील में आपको स्लाइटली डिफरेंस देखने मिलेगा, जहां पे S23 Ultra ज्यादा कंफर्टेबल है टू होल्ड क्योंकि साइड्स उसके ज्यादा कर्व्ड है और S24 Ultra के थोड़े से मोटे भी लगते हैं और कोनों पे जो है इसके कॉर्नर्स पे थोड़े से चुभने वाले भी है हाथ में। लेकिन आप केस के साथ इस्तेमाल करें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन S24 Ultra थोड़ा सा बल्कि लगता है होल्ड करने में। अब मेजर डिफरेंस यहाँ पे जो है दोस्तों वो है Display के अंदर। Display का साइज दोनों का एक्जैक्टली सेम है, Display की टेक्नोलॉजी सेम है और Display में वही अडेप्टिव रिफ्रेश रेट आपको देखने मिलेगा 120 हर्ट्ज का। लेकिन यहाँ पे फर्क ये है कि S24 Ultra के अंदर एक एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग Display पे दी हुई है, जिसकी वजह से सनलाइट में या फिर ऑफिस के लाइट्स में कहीं पे भी आपको इसको देखने में ज्यादा अच्छा लगेगा, ज्यादा मजा आएगा और ये काफी प्रीमियम फील होता है। S23 Ultra का Display नॉर्मल है, रिफ्लेक्टिव वाला। S24 Ultra के अंदर इन्होंने पहली बार फ्लैट स्क्रीन भी इस्तेमाल किया है। S23 Ultra का स्क्रीन एजेस पे थोड़ा कर्व्ड है, तो यूज करने में भी Display जो है ज्यादा अच्छा आपको लगेगा S24 Ultra का। और ऑलवेज ऑन Display में S24 Ultra में आपको वो आईफोन स्टाइल वाला ऑलवेज ऑन Display देखने मिलेगा, S23 Ultra में रेगुलर है। और यहाँ पे सबसे बड़ा डिफरेंस ये भी है दोस्तों कि S24 Ultra जो है 2600 निट्स की ब्राइटनेस निकाल सकता है, S23 Ultra 1750 nits की, तो आउटडोर में डेफिनेटली आपके लिए ज्यादा यूजफुल रहेगा। और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी S24 Ultra का S23 Ultra से एवर सो स्लाइटली फास्ट है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा और मेजर इंप्रूवमेंट जो है वो Display में है। अब दोनों के Speakers कंपेयर करके देखते हैं। Speakers में यहाँ पे मार्जिनल डिफरेंस मुझे देखने मिला, जहाँ पे S23 Ultra 88 decibel और S24 Ultra 90 decibel तक जा सकता है, लेकिन दोनों ही आपको बराबर ही सुनाई देंगे। S23 Ultra actually मैंने एक सवा साल जो है इस्तेमाल भी किया है, तो यहाँ पे थोड़ी बहुत धूल वूल से थोड़ी आवाज कम हो जाती है, लेकिन उतना भी फर्क नहीं है और आपको कुछ यहाँ पे डिफरेंस नोटिस करने नहीं मिलने वाला दोनों के Speakers में, दोनों अच्छे हैं। Specifications की अगर बात करें तो S24 Ultra में आपको स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 3 बारह जीबी का रैम मिलता है, two fifty six, five one two और वन टेराबाइट की स्टोरेज। और S23 Ultra में आपको स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 2 ट्वेल्व जीबी का रैम और two fifty six, five one two और वन टेराबाइट की स्टोरेज मिलती है। तो 8 जेन 2 से 8 जेन 3 पे कितना बड़ा इंप्रूवमेंट है ये benchmark के जरिए से समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले सीपीयू के स्कोर्स देखिए। इसके अंदर आपको सिंगल कोर में तो थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने मिला, लेकिन मल्टी कोर में काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है S24 Ultra में। लेकिन जो एक्चुअल इंप्रूवमेंट आया है वो आया है जीपीयू में। तो जीपीयू का स्कोर आप देख सकते हैं कितना ज्यादा यहाँ पे इंप्रूव हो गया है S24 Ultra के अंदर। तो डेफिनेटली अगर आप गेमर हो तो आपके लिए S24 Ultra ज्यादा काम का रहेगा। वैसे तो दोनों ही 90 एफपीएस पे पबजी खेल सकते हैं, लेकिन आपको बेटर परफॉर्मेंस जो है S24 Ultra में देखने मिलेगा। तो अगर गेमिंग के लिए आपको कोई फोन लेना है तो इन दोनों में S24 Ultra better रहने वाला है, लेकिन S23 Ultra भी अच्छा है। अब फटाफट से दोस्तों camera कंपेयर कर लेते हैं, क्योंकि यहीं पे आपको मेजर डिफरेंस देखने मिलेगा। दोनों ही फोन में आपको चार चार camera का सेटअप, लेजर ऑटो फोकस देखने मिल रहा है। दोनों ही के प्राइमरी camera जो है ये 200 मेगापिक्सल के है, लेकिन S23 Ultra में जो पेरिस्कोप जूम था वो 10x पे था और वहीं पे S24 Ultra में ये 5x कर दिया, लेकिन उसको 50 मेगापिक्सल का कर दिया है उन्होंने। तो चलिए कंपेयर करके देखते हैं कि रिजल्ट क्या निकल के आता है।
दोनों फोन के फ्रंट फेसिंग camera से आप मुझे देख रहे हो 4K 30 FPS पे, लेकिन हम यहाँ पे जो चीज देखना चाहते हैं दोनों के अंदर वो है ऑडियो क्वालिटी व्लॉगिंग करने के टाइम पे। तो अगर आप ये फोन का इस्तेमाल व्लॉग करने के लिए करते हो तो ऑडियो किसमें बेटर आएगी आपको ये क्लिप देख के समझ में आ जाएगा। यहाँ पे जो सिंबल है ऑडियो का उस पर ध्यान देना तो आपको समझ में आ जाएगा कौन सी ऑडियो जो है कौन से फोन से आ रही है, और वॉइस अच्छी होना, ऑडियो अच्छी होना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है अच्छी वीडियो के लिए।
सेल्फी camera में वीडियो के दौरान ऑडियो तो दोनों में सही निकल के आई, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो वीडियो है सेल्फी वाली उसमें मुझे S24 Ultra better लगा। उसके स्किन टोन्स मुझे ज्यादा सही लगे। S23 Ultra का थोड़ा ऑन the whitish side है, बाकी धूप अगर पीछे से आती है तो बहुत ही सिमिलर परफॉर्म करते हैं दोनों phone. Slightly S24 Ultra को मैं एज दे सकता हूँ यहाँ पे, लेकिन बहुत ज्यादा फर्क यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलेगा। और साइड बाय साइड कंपेयर करने भी आपको फर्क देखने मिल रहा है। अगर इंडिविजुअली आप कोई भी फोन यूज कर रहे हो तो हार्डली कोई डिफरेंस है। फ्रंट camera से पोर्ट्रेट वीडियो को यहाँ पे कंपेयर करते हो तो S24 Ultra better है, क्योंकि इसमें एज डिटेक्शन अगर आप देखेंगे तो ज्यादा बेहतर निकल के आता है। और S23 Ultra में एज डिटेक्शन अब उतना अच्छा नहीं रहा। अब उतना अच्छा नहीं रहा का मतलब ये है कि जब पहले मैंने किया था लास्ट ईयर इसको कंपेयर आईफोन के साथ तो बहुत अच्छा था उसका एज डिटेक्शन, लेकिन अभी अपडेट देकर, सॉफ्टवेयर अपडेट देके सैमसंग ने लगता है उसको बिगाड़ दिया और थोड़ा झटका भी मार रहा है ये सेल्फी पोर्ट्रेट वीडियो के दौरान। और व्लॉगिंग करते टाइम अगर आप वॉक करते हो तो किसमें स्टेबलाइजेशन आपको बेटर मिलेगा, तो दोनों में सिमिलर ही है, अच्छा स्टेबलाइजेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और रनिंग अगर आप करना शुरू कर देते हो व्लॉग करते टाइम तो यहाँ पे हल्का सा एकदम मामूली S24 Ultra better आपको देखने मिलेगा, बाकी बहुत ही सिमिलर रिजल्ट है, बहुत ज्यादा आउटस्टैंडिंग कुछ यहाँ पे स्टेबलाइजेशन आपको देखने नहीं मिलेगा रनिंग करते हो अगर तो। अब दोनों फोन से आप मुझे देख रहे हो 4K 30 FPS पे, बस ऑडियो पे ध्यान देना, ऑडियो किसमें बेटर आ रही है, ऑडियो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है एक वीडियो का, जिसमें ऑडियो बेटर है उसकी वीडियो भी अपने आप बेटर हो जाती है, मतलब क्वालिटी नहीं सुधरती ऑब्वियसली, लेकिन देखने में मजा आता है। तो अगर आप वीडियोस बनाते हो अपने फोन से तो ऑडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऑडियो देखिए दोनों में ही रियर camera के टाइम पे सही आई, लेकिन ये देखिए S23 Ultra अब यहाँ पे क्या कर रहा है, आपको लगेगा मैंने कुछ गड़बड़ किया फुटेज किया, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो है सामने आपके आपको नजर आ रहा है। नीचे में हमारा जो एडिटिंग का टाइमलाइन है उसका भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग बता देता हूँ आपको, कुछ भी हमने यहाँ पे चेंजेस नहीं किया। और S23 Ultra इतना खराब यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, पहले कभी इसने ऐसा किया नहीं, लेकिन अब ऐसा कैसे कर रहा है ये समझ में नहीं आ रहा। S24 Ultra को देखिए एकदम डार्क कर दिया उसने जब पीछे से धूप आ रही है तो। और ये जो इशूज है ये बिल्कुल भी इतने महंगे फोन के अंदर शोभा नहीं देते, जो बोलते हैं ना उस लायक के फोन नहीं है कि आप उसके लिए इतना पैसा दो और इतनी खराब वीडियो निकाले। S23 Ultra की वीडियो देखो, ऐसा कभी हुआ ही नहीं मेरे साथ, और मैं शॉक हो गया जब दोनों फोन को कंपेयर किया। और ना मेरा फोन कभी गिरा है ना उसके अंदर कोई कभी प्रॉब्लम आई है। मैंने ड्रॉप टेस्ट के लिए भी कभी मेरा खुद का पर्सनल फोन यूज नहीं किया जो मैं कंपेरिजन के लिए रखता हूँ। कलर साइंस देखेंगे अगर तो दोनों में सेम ही है, सैमसंग ही फोन है, लेकिन मुझे S23 Ultra better लग रहा है। यहाँ पे पत्तों की वीडियो लेते वक्त S24 Ultra थोड़ा ओवर एक्सपोज करता है। अब यहाँ पे पोर्ट्रेट वीडियो का कंपेरिजन देख लीजिए। अब S24
Ultra की बारी है झटके मारने की। S23 Ultra इसमें अच्छा काम कर रहा है और पहले जो फेस पे फोकस पकड़ता था, छोड़ता था, वो प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गया। लेकिन अभी S24 Ultra में देखिए कितनी गंदी बीमारी है। तो कैसे मैं आपको रिकमेंड करूँ इसमें से कोई भी फोन? इतना पैसा आप देते हो और उसके बाद आपको इतनी खराब वीडियो क्वालिटी मिलती है, इतनी खराब जो है झटके मारने वाली फुटेज मिलती है। S23 Ultra में तो पता नहीं क्या हो रहा था। और S24 Ultra देखिए आप, यहाँ पे ऐसी फुटेज क्या आप यूज कर पाएंगे अगर आप अपने व्लॉग्स बना रहे हैं या कुछ भी करें तो। अगर आपके पास भी ये दोनों में से कोई भी डिवाइस है तो ये चीज ट्राई जरूर करना, पोर्ट्रेट वीडियो ऑन करना और किसी को भी बोलना सामने चलने के लिए थोड़ा फास्ट फास्ट, तो आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो ले रहे हो और वॉक कर रहे हो तो स्टेबलाइजेशन किसमें बेटर मिलेगी, तो आपको ये देखने मिलेगी S23 Ultra में बेटर। S24 Ultra के अपर एजेस देखना आपको समझ में आ जाएगा कितने झटके लेता है ये फोन अगर आप रन करते हो तो। और अगर आप एनहांस स्टेबलाइजेशन इनका इस्तेमाल करते हो तो उसमें स्लाइटली बेटर लगा S24 Ultra, बाकी दोनों भी इतने ग्रेट नहीं है और इमेज की क्वालिटी काफी ड्रॉप हो जाती है इसमें, तो ऑलमोस्ट सिमिलर है दोनों। लेंस स्विचिंग की अगर बात करें वीडियो के टाइम पे तो देखिए यहाँ पे दोनों ही खराब परफॉर्म करते हैं। आईफोन का नाम लेना यहाँ पे बहुत जरूरी है क्योंकि वही जो है यहाँ पे बेंचमार्क सेट करता है, सबसे बेस्ट लेंस स्विचिंग और ट्रांजिशन आपको उसमें ही देखने मिलेगा। S23 Ultra से स्लाइटली इंप्रूव्ड आपको S24 Ultra दिख सकता है, लेकिन बहुत ही उन्नीस बीस का फर्क है। और S23 Ultra जो है एकदम जूम करने पे थोड़ा सा हिलता है एंड में जाके, बाकी ज्यादा कोई डिफरेंस है नहीं दोनों में और दोनों ही बहुत खराब परफॉर्म करते हैं। ऑटो फोकसिंग की बात करें तो एवर सो स्लाइटली बेटर है यहाँ पे S24 Ultra। S23 Ultra में देख सकते हैं थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है फोकस करने में, बाकी जो फोकसिंग का ट्रांजिशन है वो और स्मूथ यहाँ पे होता तो अच्छा होता दोनों ही फोन्स में, लेकिन बेटर फोकसिंग S24 Ultra में दिखी। मैक्रो वीडियो की अगर बात करें तो इसमें मुझे S23 Ultra की मैक्रो वीडियो बेटर लगी S24 Ultra के मुकाबले। नॉर्मल सेल्फीज में यहाँ पे स्किन टोन मुझे S24 Ultra का अच्छा लगा, S23 Ultra का थोड़ा ऑन the whitish side है। यहाँ पे देख सकते हैं पीछे से धूप आ रही है, आसमान ओवर एक्सपोज्ड है, बाकी सेल्फी दोनों में बहुत सिमिलर निकल के आई है। पोर्ट्रेट सेल्फी यहाँ पे बहुत ही सिमिलर है, ज्यादा कोई डिफरेंस यहाँ पे नजर नहीं आता, एक्सेप्ट फॉर स्किन टोन आपको जो पसंद है वो आप पिक कर सकते हैं। अल्ट्रा वाइड पिक्चर में भी यहाँ पे मुझे ज्यादा कोई डिफरेंस नजर नहीं आया, बस स्काई में थोड़ा सा फर्क आपको देखने मिलेगा। S24 Ultra में थोड़ा स्काई में डिटेल ज्यादा आपको मिल जाएंगे। अब स्टिल इमेजेस देख लेते हैं तो रियर camera से ली गई ये स्टिल इमेज जहाँ पे पीछे से धूप आ रही है उसमें बेटर काम किया S24 Ultra ने। इसके बाद ये वाली फोटो देख सकते हैं, इसमें S23 Ultra ने तो मुझे पूरा व्हाइट बना दिया है। अब बहुत सारे लोग बोलते थे कि आईफोन की जो फोटो है वो टमाटर जैसा कलर दे देती है, लाल कलर देती है, तो यहाँ पे आप क्या बोलेंगे S24 Ultra के कलर को? तो डेफिनेटली S24 Ultra की जो फोटो है वो ज्यादा नेचुरल, ज्यादा प्लीजिंग टू the आई है। S23 Ultra ने थोड़ा ज्यादा ब्राइट कर दिया उसको। रियर camera से ली गई पोर्ट्रेट फोटोज देख लो आप अभी, और यहाँ पे वन एक्स के अंदर पोर्ट्रेट में आपको हार्डली कुछ डिफरेंस जो है दोनों फोटोज में देखने मिलेगा, वही कलर जो है उसका ही डिफरेंस आपको देखने मिलेगा। टू एक्स भी ले सकते हैं दोनों फोन्स, और टू एक्स में मुझे S23 Ultra ज्यादा क्लियर लगा, आईज पे फोकसिंग वगैरह प्रॉपर रखी उसने। ये थ्री एक्स थ्री एक्स दोनों का पोर्ट्रेट मोड में यहाँ पे कंपेयर कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे S23 Ultra ही स्लाइटली बेटर लगा, लेकिन फाइव एक्स का ऑप्शन S24 Ultra में है जहाँ पे डेफिनेटली एक बेटर पोर्ट्रेट इमेज आप निकाल सकते हो, ज्यादा नेचुरल भी लगता है। S23 Ultra का ये थ्री एक्स वाला अगर आप पोर्ट्रेट का ब्लर देखेंगे पीछे तो काफी अननेचुरल लगता है ये। अब हंड्रेड एक्स जूम जिसके सब दीवाने हैं, पता नहीं क्यों, लेकिन चलिए वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये वन एक्स से फिर मैंने दोनों को टेन एक्स पे लेके गया और दोनों को मैंने जब हंड्रेड एक्स पे लेके गया तो S23 Ultra मुझे ज्यादा क्लियर लगा। जो टेक्स्ट है वो S23 Ultra में ज्यादा क्लियर है when compare to S24 Ultra. Macro photo मुझे S23 Ultra की बेटर लगी, वीडियो में भी S23 Ultra ही बेटर था इस मामले में। नाइट की वीडियो में यहाँ पे दोनों के अंदर मुझे कोई भी डिफरेंस नहीं लगा। अगर बहुत ही आप नेट पिकिंग करेंगे तो उन्नीस बीस का शायद मिल सकता है, लेकिन उतना भी यहाँ पे मुझे जो है नजर नहीं आ रहा है, तो बहुत ही सिमिलर परफॉर्मेंस है। अब नाइट की सेल्फीज देख लीजिए तो यहाँ पे S23 Ultra से नॉर्मल सेल्फीज जो है नाइट में वो आपको बेटर देखने मिलेगी। S24 Ultra में आईज के अतराफ फोकसिंग का थोड़ा इशू लगा मुझे। पोर्ट्रेट सेल्फी भी देखेंगे तो सेम रिजल्ट आता है नाइट टाइम में, आपको S23 Ultra की ही पोर्ट्रेट सेल्फी जो है वो बेटर देखने मिलती है। इस फोटो में देखिए एकदम ब्लर कर दिया है चेहरे के अतराफ। और रियर camera से ली गई फोटोज में थोड़ा सा मिक्स रिजल्ट है, यहाँ पे सब्जेक्ट ज्यादा क्लियर है और पीछे देख सकते हैं थोड़ा लेंस फ्लेयर ज्यादा है S23 Ultra में, लेकिन इस वाली फोटो में S24 Ultra ने बेटर काम किया। S23 Ultra ने बहुत ज्यादा लेंस फ्लेयर और चेहरे के अतराफ बहुत ज्यादा खराब काम किया है। और रियर camera से नाइट में पोर्ट्रेट लेते हैं तो उसमें S24 Ultra जो है वो बेटर साबित होता है। और एकदम अंधेरे एरिया की फोटो ले तो यहाँ पे बिल्कुल लाइट नहीं है तो वहाँ पे S24 Ultra slightly better है। और चांद की फोटो के दीवाने हो अगर आप, जो कि एआई की मदद से Samsung के फोन में लिया जाता है, तो उसमें चांद तो सिमिलर ही लग रहा है दोनों में, क्योंकि चांद की फोटो ऐसी आने वाली है, क्योंकि चांद अर्थ से ऐसा ही नजर आता है, बस कलर में डिफरेंस है। अब जो कलर आपको पसंद है उसको पिक कर लो।
गाइस जो रिजल्ट्स आपने देखे फोटो और वीडियो कंपैरिजन के, आप मुझे ऑनेस्टली बताना क्या एक लाख सवा लाख के फोन्स में इस टाइप की वीडियो क्वालिटी आपको सही लगती है? इतनी खराब वीडियो क्वालिटी कैसे हो सकती किसी इतने हैवी प्राइस वाले फोन में? और यहाँ पे S23 Ultra जिसके अंदर वीडियो वगैरह सारी कुछ सही थी, अचानक वो खराब कैसे यहाँ पे वीडियो बनाने लगा है, ये मुझे समझ में नहीं आया। मैंने इसको लेटेस्ट वन ui पे अपडेट किया था और यहाँ पे देखिए सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि लेटेस्ट वन ui 6.0 जो इसका अपडेट आया है उसके ऊपर चल रहा है। और S24 Ultra के बारे में क्या ही आपको बोलूं, इसमें भी जो है पोर्ट्रेट वीडियो में इतनी खराब वीडियो आती है, फ्रेम स्किप करता है, लेंस स्विचिंग में प्रॉब्लम है, ऐसी परफॉर्मेंस इससे भी मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। Samsung ने एटलीस्ट कुछ तो सुधारना चाहिए था। और ये भी लेटेस्ट ओएस के ऊपर चल रहा है, इसमें तो कोई अपडेट आया ही नहीं अभी तक। कब Samsung अपडेट पुश करेगा और कब ये सब चीजें फिक्स करेगा मुझे पता नहीं। लेकिन camera का जो रिजल्ट मैंने देखा उसमें मुझे लगता है कि S23 Ultra जिसके पास है उसको 24 Ultra पे अपग्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे कोई भी मेजर आपको डिफरेंस देखने नहीं मिलेगा और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कोई नया फोन ले लिया है कंप्लीटली। Battery और charging के अंदर कोई भी चेंज नहीं है, दोनों ही पांच हजार एमएएच कैपेसिटी की Battery के आते हैं और दोनों ही के अंदर 45 वॉट की charging मिलती है आपको, सेम वायरलेस charging मिलती है, सेम रिवर्स वायरलेस charging मिलती है, तो इसमें कोई डिफरेंस दोनों के अंदर है नहीं। बस यहाँ पे ये है कि S24 Ultra क्योंकि नए चिपसेट के साथ आता है तो थोड़ी बेटर एफिशिएंसी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो और थोड़ी ज्यादा Battery लाइफ। बाकी S23 Ultra की Battery लाइफ आउटस्टैंडिंग है। अब ui के अंदर जो डिफरेंसेस है दोस्तों वही असली डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने मिलने वाले हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे अगर आप अपडेट्स की बात करें, दोनों लेटेस्ट अपडेट पे है, लेकिन जो S23 Ultra है उसके लिए वन ui 6.0 है और S24 Ultra के लिए वन ui 6.1। तो यही चीज मुझे थोड़ी एप्पल साइड पे अच्छी लग जाती है आईफोन के अंदर कि सब पे एक ही iOS जो है वो चलता है एक साथ। और ये ओएस अपडेट्स के अंदर S24 Ultra इस मामले में जीत जाता है कि सेवन ईयर्स के ओएस अपडेट जो है सैमसंग इसके लिए प्रॉमिस कर रहा है। तो इतना लंबा आप खींचना चाहते हो अपने एंड्रॉइड फोन को तो डेफिनेटली ये बेटर चॉइस रहेगी आपके लिए। अगली चीज जो यहाँ पे मैंने डिफरेंस महसूस किया practical day to day life में वो ये है कि कॉल रिकॉर्डिंग आप अगर S24 Ultra पे करते हो तो वाईफाई कॉल्स भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो, S23 Ultra पे आप वाईफाई कॉल्स रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो ये भी एक मेजर यहाँ पे फीचर मुझे लगा जो कि मिसिंग है S23 Ultra में, अपडेट के जरिए से सैमसंग दे सकता है। अब रही बात एआई फीचर्स की, तो एआई फीचर्स में ही डिफरेंस है, बाकी सब कुछ आपको सेम देखने मिलेगा। और एआई फीचर्स में क्या डिफरेंस है, तो एआई फीचर्स S23 Ultra में फिलहाल नहीं है। सैमसंग का बोलना है या कुछ लोगों का बोलना है कि सैमसंग देगा, लेकिन जब देगा तब की बात है। अभी फिलहाल आपके पास जो है फीचर्स है वो सिर्फ S24 Ultra में ही देखने मिलने वाला। और S23 Ultra के लिए जब आएगा तब पता नहीं कि कौन से फीचर्स रहेंगे कौन से फीचर्स नहीं रहेंगे, अगर सब रहेंगे तो बहुत अच्छी बात है। और ये एआई फीचर्स के अंदर आपको लाइव ट्रांसलेट मिल जाता है, कॉल्स में चैट असिस्टेंट मिल जाता है, नोट्स के लिए आपको एआई फीचर्स मिल जाते हैं, गैलरी में आपको एआई फीचर्स मिल जाते हैं, आप जो है इमेजेस के अंदर सब्जेक्ट का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं, सब्जेक्ट को छोटा बड़ा कर सकते हैं, जनरेटिव एआई मिल जाता है और आपको सर्कल टू सर्च मिल जाता है। ऐसे काफी अच्छे एआई फीचर जो है S24 Ultra में है, लेकिन आप कितना यूज करेंगे डे टू डे लाइफ में वो इंपॉर्टेंस रखता है, तभी डिसीजन लेना कि महंगा फोन के लिए जाना है या नहीं जाना है। अब Verdict पे आ जाते हैं दोस्तों, क्या आपको S23 Ultra है तो S24 Ultra पे जाना चाहिए? मुझे लगता है बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। मैं तो आईफोन्स के मामले में बोलता हूँ, आईफोन 14 प्रो मैक्स है तो 15 प्रो मैक्स में मत जाओ, क्योंकि इतना बड़ा डिफरेंस रहता नहीं है। और सेम चीज यहाँ पे मुझे देखने मिली, और जो कमियां थी S23 Ultra में वो अभी भी यहाँ पे है, इनफैक्ट कुछ नई कमियां भी आ चुकी है। अगर दोनों पे से कोई नया फोन लेना चाहता है, मतलब उसके दोनों फोन में नहीं है, तो उसको किसके लिए जाना चाहिए? तो मैं तो बोलूंगा आपको S23 Ultra के लिए जाओ, पैसे बचा लो, आपको ऑलमोस्ट 95% 96% वही चीजें यहाँ पे भी देखने मिल रही है। और एक बार एआई फीचर इसमें भी आ गए तो फिर कोई फर्क रहता ही नहीं दोनों में। Pricing की अगर बात करें तो ये एक लाख प्लस जाता है, डिपेंड करता है, कहीं पे कुछ ऑफर कहीं पे कुछ ऑफर, कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। और सेम चीज S23 Ultra के साथ भी है, कहीं कहीं सत्तर हजार का भी मिल रहा है, कहीं अस्सी हजार का भी मिल रहा है, ऑनलाइन एक लाख रुपए का भी मिल रहा है। तो प्राइस डिफरेंस को देखते हुए आप लोग डिसीजन जरूर ले लेना कि दोनों में से किस फोन के लिए आपको जाना है। बाकी इन दोनों फोन के लिए आपको अगर केसेस लेना है तो आप Ringke Cases के लिए जा सकते हो। इन दोनों फोन के लिए काफी कमाल के केसेस आते हैं। और मैंने एक और S24 Ultra के ऊपर इसका ड्रॉप टेस्ट भी किया था और बहुत अच्छे तरीके से उसे सर्वाइव किया, चाहे कितना भी मैंने उसको फेंका फोन जो है मेरा बिल्कुल टूटा नहीं।
One one.
और आईफोन के लिए और वन प्लस के लिए भी इनके केसेस आते हैं, आईफोन पे भी मैंने ड्रॉप टेस्ट करके देख चुका हूँ। और अगर आपको Ringke Cases लेना ही है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाके लीजिए, वहां पे कूपन कोड है NABEEL18, उसको अप्लाई करेंगे चेकआउट में तो फ्लैट 18% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये दिखानी दोस्तों S23 Ultra versus S24 Ultra की। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.